हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही एक्साइटिंग टॉपिक के बारे में, चेन्नई सुपर किंग्स के 2025 के मेगा ऑक्शन टारगेट्स। कौन हो सकते हैं वो प्लेयर्स जो सीएसके को और भी मजबूत बना सकते हैं अगले साल के आईपीएल के लिए। अगर आप भी सीएसके के हार्डकोर फैन हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अपने ओपिनियंस कमेंट में बताना। चेन्नई सुपर किंग्स आईपीएल की सबसे कंसिस्टेंट टीम्स में से एक, एक ऐसी टीम जिसमें एक्सपीरियंस और यंग टैलेंट का परफेक्ट कॉम्बिनेशन होता है और सीएसके के फैन बेस को तो कोई बीट ही नहीं कर सकता। लेकिन दोस्तों, अब 2025 का मेगा ऑक्शन आने वाला है और सीएसके के पास है एक नया चैलेंज अपने स्क्वाड को और भी बेहतरीन बनाने का। तो कौन हो सकते हैं वो की प्लेयर्स जो सीएसके को टारगेट करना चाहिए, चलिए देखते हैं। सबसे पहला नाम जो सबके दिमाग में आता है वो है शुभमन गिल। इस यंग टैलेंट ने हर किसी को इम्प्रेस किया अपनी कंसिस्टेंसी और एग्रेसिव बैटिंग से। इमेजिन कीजिए Gill opening for CSK with Ruturaj. वो एक्सप्लोजिव स्टार्ट्स जो सीएसके को जरूरत होती है गिल प्रोवाइड कर सकते हैं। उनका टेम्परमेंट और टेक्निक दोनों ही नेक्स्ट लेवल के हैं। फिर आते हैं ट्रेंट बोल्ट। अगर बॉलिंग की बात करें तो सीएसके को एक और स्ट्रॉन्ग पेसर की जरूरत हो सकती है और वो है ट्रेंट बोल्ट। न्यूजीलैंड का sensational left arm fast bowler Boult का पेस और विकेट टेकिंग एबिलिटी सीएसके के लिए गेम चेंजर बन सकती है। डेथ ओवर्स में उनका कंट्रोल और पावर प्ले में उनकी ability to strike early CSK के बॉलिंग अटैक को और भी लेथिकल बनाती है। फिर आते हैं रिंकू सिंह, एक ऐसा नाम जो 2023 के आईपीएल से हर किसी के दिमाग में छा गया है। फिनिशर के रोल में रिंकू सिंह का कोई जवाब ही नहीं। जब भी प्रेशर होता है रिंकू अपने काम और एक्सप्लोजिव बैटिंग से मैच फिनिश करते हैं। एम एस धोनी के मेंटोरशिप में रिंकू सीएसके के लिए एक सॉलिड मैच विनर बन सकते हैं। फिर है सैम करन। सैम करन को सीएसके के फैंस मिस कर रहे होंगे। आईपीएल 2024 में करन दूसरी टीम के साथ खेल रहे थे, लेकिन सीएसके उन्हें दोबारा अपने स्क्वाड में शामिल जरूर करना चाहेगी। ऑलराउंडर के रूप में उनका कंट्रीब्यूशन प्राइसलेस होता है। वो एक ऐसे प्लेयर हैं जो डेथ बॉलिंग में कमाल करते हुए नजर आते हैं और लोअर ऑर्डर बैट्समैन में भी वो अच्छी खासी फिनिशिंग करते हुए नजर आते हैं। सैम करन का रिटर्न सीएसके के लिए एक बड़ी बूस्ट हो सकती है। अब बात करते हैं कि यंग इंडियन टैलेंट की। तिलक वर्मा, उन्होंने अपनी कंसिस्टेंसी और सॉलिड टेक्निक से हर किसी को इम्प्रेस किया है। सीएसके की मिडिल ऑर्डर बैटिंग में डेप्थ लाने के लिए तिलक वर्मा एक आइडल चॉइस हो सकते हैं। वो सीएसके के लिए एक फ्यूचर स्टार बनने की पूरी पोटेंशियल रखते हैं। दोस्तों, अब बात आती है स्ट्रेटेजी की। सीएसके हमेशा से एक बैलेंस्ड स्क्वाड बनाने पर ध्यान देती आई है, जिसमें एक्सपीरियंस प्लेयर्स और यूथ का कॉम्बिनेशन होता है। धोनी के मेंटोरशिप में सीएसके को काफी क्लैरिटी होती है अपने टारगेट्स को लेकर, लेकिन ऑक्शन एक अनप्रिडिक्टेबल गेम है। कभी-कभी आपका पहला टारगेट आपके बजट में नहीं आ पाता, तो आपको अल्टरनेटिव पर भी ध्यान देना पड़ता है। अगर Trent Boult out of budget हो जाएं तो जोश हेजलवुड भी अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। बॉलिंग में और भी प्लेयर्स हैं जो सीएसके को सूट कर सकते हैं, जैसे कि अर्शदीप सिंह, जो कि डेथ ओवर्स के स्पेशलिस्ट हो चुके हैं और वो आखिरी ओवर्स में अच्छी खासी गेंदबाजी करके विकेट निकालना भी जानते हैं, जो कि सीएसके अगर अपनी टीम में उनको लेती है तो उनको और भी ज़्यादा फायदा हो सकता है। तो ये थे कुछ की टारगेट्स जो सीएसके को 2025 के मेगा ऑक्शन में जरूर नज़र में रखने चाहिए, लेकिन ये ऑक्शन हमेशा अनप्रिडिक्टेबल होता है। आपको क्या लगता है दोस्तों, कौन सा प्लेयर्स है जो सीएसके को टारगेट करना चाहिए और क्या इनमें से कोई प्लेयर्स आपको नेक्स्ट सीजन में सीएसके के लिए खेलता हुआ नजर आएगा? कमेंट्स में जरूर बताएं।